नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. यूपी गाजीपुर जिले में जाति पूछकर पिटाई करने का मामला अब काफ़ी बढ़ गया है, जिसके चलते अब यादव समाज के लोग काफ़ी आक्रोशित हैं और यादव समाज के लोग सड़क पर उतर गए हैं। आपको बता दें कि जाति पूछकर पिटाई करने वाले कमलेश सिंह अब डर के मारे घर से फरार हो गए हैं। आपको बता दें कि गाजीपुर जिले में सादात ब्लॉक की ब्लॉक प्रमुख आरती सिंह के प्रतिनिधि कमलेश सिंह ने जाति पूछकर जहानगंज के ब्लॉक प्रमुख संजय यादव के भाई ओंकार यादव को पीट दिया, जिसके बाद से अब यादव समाज काफ़ी आक्रोशित है। यादव समाज ने इसके विरोध में बड़ा जुलूस भी निकाला। वहीं यादव महासभा की पूरी टीम के द्वारा ब्लॉक प्रमुख प्रतिनिधि कमलेश सिंह की गिरफ्तारी की मांग को लेकर जिला मुख्यालय पर कप्तान को पत्र भी दे दिया गया है। यह मामला इतना बढ़ गया है कि ओमकार यादव के समर्थन में पूरा यादव समाज ने थाने को घेर लिया और गिरफ्तारी की मांग भी की गई है। ब्लॉक प्रमुख प्रतिनिधि कमलेश सिंह के विरोध में यादव समाज ने एक बड़ा जुलूस निकाला और इस जुलूस में भारी संख्या में लोग शामिल हुए। यादव समाज के लोग ब्लॉक प्रमुख प्रतिनिधि कमलेश सिंह के गांव में पहुंचे, लेकिन डर के मारे कमलेश सिंह पहले से ही घर छोड़कर फरार हो गए और इस मामले से यादव समाज अब बहुत आक्रोशित है। आपको बता दें कि जात पूछकर पिटाई करने वाले दबंग कमलेश सिंह अब घर छोड़कर फरार हो चुके हैं और यादव समाज से वह डरकर घर छोड़कर चले गए हैं। इस मामले में अब यादव समाज कह रहा है कि अगर जल्द से जल्द कमलेश सिंह की गिरफ्तारी नहीं हुआ तो वह बड़ा आंदोलन करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।